जार्खन का एकलोता मंदिल जहां संस्क्रत नहीं मुंडारी भाशा में होता है मंत्रोच्चा आम तोर पर देवी देवताओं की पूजा वेदिक भाशा संस्क्रत में मंत्रोच्चार के साथ की जाती है लेकिन जार्खन के खोटी जिले में एक ऐसा मंदिर है जा संस्क्रत में नहीं बलकि आदिवासियों में प्रचलित मुंडारी भाशा में वेदिक मंत्रोच्चार होता जगत जन्नी देवी दुर्गा की पूजा की जाती है यह प्रसीत मंदिर खुटी जिला अंतरगत कर रहा प्रखन के सोनमेर में है इस मंदिर की खास बात यह है कि यहां कोई पंडित पूजा अर्चना नहीं कराता और नहीं करता है बलकि यहां गाव के पाहन ही यहां काम करते हैं पाहन आधिवसी समाज के पूजारी को कहा जाता है एक कावन फिट उचाई पर इस्थित सोनमेर मंदिर जिला मुख्याले खुटी से दस किलो मिटर दूर है राजधनी राची से यहां पोशने के लिए लोद्मा भाया कर रहा होते हुए 45 किलो मिटर बेडों से 32 किलो मिट और सिसाई से 60 किलो मिटर की दूरी तै करनी पड़ती है मातर भाषा मुंडारी में मंतरचार के साथी यह देवी को भेषा बक्रा और मुर्गा की बली दी जाती है मंदिर के पाहन कहते हैं कि अपने गाउ घर की भाषा में देवी की अरधना करने से निकटता का भाव आता ह किसी भी मंदिर में जब कोई भक्त जाता है तो अपने आरध की आरधना अपनी ही भाषा में करता है बहरी दुनिया में क्यों ना कोई अंग्रेजी में बात करे हिंदी में या कोई अन्य भाषा में बात करे लेकिन जब विपत्ती आती है तो सबसे पहले मातर भाषा में ही उसकी कोई प्रतिक्रिया आती है राज तंत्र के समय जर्यागर राज दर्बार में भावे रोप से दुर्गोस्व का आयोजन होता था पुजा के दोरान पूरे शेत्र से बली देने के लिए जर्यागर राज दर्बार में बेसा पहुचाया जाता था सोनमेर मंदिर से भी भेस पोचाया जाता था सोनमेर के शिखर परिवार के भर शिखर कहते हैं कि दशेरा के समय सोनमेर से भी जरियागर भेसा जाता था एक वर शिखर परिवार में छूत का पड़ा था उनके परिवार में एक इस्तरिक गर्बवती थी इसके कारण सोन मेर से बली के लिए भेसा नहीं गया सायोग से बली के दिन ही शिखर परिवार में एक बच्चे का जन्म हुआ इसके बाद जरियागड के ततकालिन राजा ने दशेरा के दोरान बली नहीं देकर इस परंपरा को दशेरा के पांच दिन बाद पूर्णिमा की रात को निभाने का फैसला किया इसके बाद राजार के आदेश के अनुसार दशेरा के पांचवे दिन बाद अश्विन पूर्णिमा के दूसरे दिन सोनमेर में ही भेसे की बली को दिया जाने लगा और मेला लगाया जाने लगा इत्यासिक सोनमेर मंदिर का इत्यास लगबक 300 वर्ष पूराना है गाउं के बुजुर्ग बताते हैं सोनमेर माता जो मादुरगा के रूप में है सबसे पहले गुड़गुड गाड़ा में प्रकट हुई थी उसमेबाद गाउं के ही दिवंगत चतुर शिखर के सपने में देवी मा आई इसके बाद दिवंगत चतुर शिखर ने गाउवालों के साथ विचार कर माता को 1917 में बेल गाड़ी से सोन मेर टोंगरी ले जाकर स्थापित किया इसके बाद सोन मेर टोंगरी में ग्रामीन माता के दर्शन पूजन करने लगे चतुर शिखर के निधन के बाद उनके वन्शच और गाउं के सभी सदस्य मुंडा, पहान, धल, बढ़ाई, आदी समुदाय के लोग मंदिर में विवस्ता को सुचारी रूप से चलाने के लिए समीती बना कर पूजा अर्चना करने लगे कहते हैं कि सच्चे मन से देवी मां से मांगा गया हर वन्नत पूरी होती है शुरू में यहां जोपड़ी नुमा मंदिर का रूप था इसके बाद भक्तों ने गाउं वालों की मदद से 1980 में यहां देवी का भवे मंदिर बनवाया वर्तमान में मा की ख्याती इतनी विख्यात हो चुकी है कि जारकंड ही नहीं बलकि ओडिशा, पश्चिम बंगाल, बिहार 36 गड़ समेत कई राज्यों से भक्तिया माता की पूजा कर अपनी मुराद मांगने पहुँचते हैं इसी के साथ पने रही है राजणामा टीवी के साथ तहने बाद